जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है, आपका आभार है। आज हम बात करने वाला है, रहे हैं कि आपका सहारा कौन है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कोई भी आपको समस्या हो उसका हल क्या है। इस वीडियो में हम आपको एक अचूक उपाय की बात करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कोई भी परेशानी के लिए आपने चाहे जितने भी उपाय कर लिए हों, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपका सहारा कौन है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जरूर लाइक पहले से भी आप कर दें ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेट मिलता है। पहली और मुख्य बात कि सहारा कौन है। बहुत से लोग व्यक्तियों में सहारा ढूंढते हैं, मतलब एक गॉड फादर की तलाश होती है, कोई हम पर हाथ रख दे या कोई व्यक्ति हमारा सहारा बन जाए जो हमको सब चीज़ों से निकाल कर रखते हैं। और इसकी तलाश में हमारी एक उम्र जो है वो गुजर जाती है। कई बार हमें चाटुकारिता करना पड़ती है, कई बार लोगों के जो चीज़ें हमें नहीं करना चाह, चाहिए वो भी हमें करना पड़ती है और करते हैं बहुत से लोग। वो सही है गलत मैं उस पर नहीं बात करूंगा, वो उनका विवेक है जो भी हो। लेकिन इस व्यक्ति का जो सहारा है या आपका जो सहारा है वो है ईश्वर। मेन जो मुख्य बात है वो है ईश्वर। अब ये थोड़ा सा बात आपको लग रहा हो कि ये तो सामान्य बात है, वो किस तरह की बात है। जब तक आप अपना एक, हम किसी व्यक्ति को किस तरह का सम्मान देते हैं, एकदम जीवित इंसान की तरह, अगर आप ईश्वर को, अपने इष्ट देव को, आपकी माता कुल देवी जो भी जिनमें आपकी अखंड श्रद्धा हो, अगर आप उनको इस तरह का भाव देंगे, इस तरह का जीवित सत्ता मानेंगे कि मेरी परेशानी में वही खड़ा रहेगा, वही खड़े रहेंगे या ईश्वर ही आएगा, तो वाकई में वो आता है, सहारा बनता है और चीज़ें सब कुछ सही हो जाती है। श्रद्धा से, आस्था से हमारे मन में एक नया सकारात्मक पॉजिटिव होता है। और श्रद्धा और आस्था और ईश्वर पर पूर्ण जिन्हें यकीन होता है वो काले जादू, किसी ने कुछ कर दिया है, इन सभी चीज़ों को नहीं मानते हैं। ये होते हैं नहीं होते इस पर मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन ये जो एक भ्रम है इससे बाहर आप निकल जाते हैं। होते हैं नहीं होते हम इस पर बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन एक मानसिक स्थिति जो होती है कि व्यक्ति को शंका जहाँ हो जाती है वह तकलीफें हो जाती है। तो ये बात क्लियर हो गई कि आपका सहारा जो है वो कौन है। अब हम दूसरी बात पे कर, करना चाहेंगे कि बहुत से लोगों को कई सारी परेशानी है, कोई से ग्रह दोष है, कौन से कुंडली में दोष है, कई सारी परेशानी है। आपने कई उपाय भी कर लिए, आपको बहुत सी चीज़ें, आप डर भी गए हैं और न जाने आपने कितनी सारी चीज़ों को देख लिया है। तो उनका जो एक रामबाण उपाय है जिसे आपको करना चाहिए वो है महामृत्युंजय का जप। अब कैसे करना है, क्या करना है, आप पूरा देखें तब जाके आप चीज़ें समझ पाएंगे, अन्यथा चीज़ों को नहीं समझ पाएंगे। पहली बात है कि महामृत्युंजय जाप करने के लिए आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके सुन सकते हैं, आसानी से आपको मिल जाएगा। दूसरी बात, महामृत्युंजय आप खुद जप कर सकते हैं कंटिन्यू। और तीसरी बात, कि जब जो है वो कोई समय अवधि नहीं है कि आपको इतने दिनों में करना है या जो भी करना है, आपकी जैसी श्रद्धा हो, जैसी इच्छा हो, जितने दिनों में आपसे हो पाए आप उतने दिनों में उन्हें कर लें। अब आपके प्रश्न ये शुरू हो जाते हैं कैसे करना है, सुबह करना है, शाम करना है, आपकी जब इच्छा हो तब कर लें। दोस्तों आपको मैं एक बहुत बड़ा रहस्य बता रहा हूँ कि महामृत्युंजय का जाप करने से आपके नौ के नौ ग्रह में यदि कोई भी आपको नेगेटिव, आपकी कुंडली में नेगेटिव कितना भी बड़ा चांडाल योग तक की बात मैं कह रहा हूँ, और कोई बड़े से बड़ा घातक योग भी क्यों ना हो, वो भी प्रभावहीन हो जाता है। अपना प्रभाव तो छोड़ेगा, लेकिन वो प्रभावहीन, उसमें बल जो है वो बिल्कुल कम हो जाएगा, क्योंकि नौ के नौ ग्रह जो हैं वो शिव जी को मानते हैं, और जो शिव के पुजारी हैं, जो महामृत्युंजय की पूजा जब करते हैं, उन्हें एक अतिरिक्त बल मिलता है। ये बिल्कुल मैं प्रैक्टिकल तौर पर बात शेयर कर रहा हूँ और बहुत बड़ी बात शेयर कर रहा हूँ। चाहे आपको मंगल दोष हो, आपको चांडाल योग हो, आपका गुरु पीड़ित हो, राहु हो, शनि की महादशा चल रही हो, कोई भी हो, केतु परेशान कर रहा हो, कई सारी चीज़ें आपको परेशान कर रही हो, तो इसमें ये बहुत बड़ा इलाज मैंने आपके साथ शेयर किया है। अब बात करना चाहता हूँ मैं तीसरी बात पे कि ओम नमः शिवाय का जाप भी करते रहें, अपने इष्ट का नाम आप कंटिन्यू लेते रहिए, तो अपने आप में एक श्रद्धा है और बहुत सा अपना उपाय है। और अगर कोई उपाय आप कंटिन्यू कर रहे हैं उसे करते रहें, वो भी मैं आपको बात कह रहा हूँ कि कोई कर रहे हैं, जो एक नियम अपना रूटीन है उसे फॉलो आप करते रहें, वो भी आपके लिए एक सकारात्मकता बनी रहेगी। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर अपने दे रखे हैं, आप वहाँ से नंबर लेकर मुझसे बात कर सकते हैं। दो सौ एक रुपये चार्ज है, इससे ज़्यादा चार्ज नहीं है दोस्तों। बिल्कुल सकारात्मक पॉजिटिव बातें हैं वहाँ से, और वहाँ से आप चीज़ें बहुत सी क्लियर अपने बारे में कर सकते हैं। तो कुल हमारा उद्देश्य यही है कि आपको सकारात्मक बातें बताना, पॉजिटिव बातें बताना जो आपके लिए लाभदायक हो। तो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, जो भी आपकी राय हो खुल कर लिखें। जय श्री महाकाल।